Good morning, welcome to today's class. आज हम 10th class का नया चैप्टर स्टार्ट करने लगे हैं जो कि है Chapter 7 Coordinate Geometry। हमने coordinate geometry के बारे में 9th class में भी पढ़ा था कि क्या होता है coordinate geometry। मैथ की वो ब्रांच है जिसमें हम किसी भी पॉइंट की लोकेशन के बारे में पढ़ते हैं। मान लीजिए ये एक पॉइंट है, अब मैंने इस पॉइंट की लोकेशन के बारे में जानना है कि ये पॉइंट के नीचे से कितना है और इस तरफ से कितना है। तो कैसे करना है इसके लिए, वो कहते हैं एक लाइन ड्रॉ कर लीजिए, एक लाइन हॉरिजॉन्टली और वर्टिकली दोनों लाइंस ड्रॉ कर लीजिए। ये ड्रॉ कर ली। अब हम देखेंगे, मेजर करेंगे। जैसे ये तो स्केल से मेजर हो कर सकता है, तो स्केल से मेजर किया। मान लीजिए ये हमारे पास यहाँ से कितना है, इधर मैंने लाइन ड्रॉ करी तो ये मान लीजिए ज़ीरो से मेरे पास टू सेंटीमीटर है, और ये कितना है मेरे पास, ये मान लीजिए मेरे पास है फाइव सेंटीमीटर। ठीक है, तो इस पॉइंट की लोकेशन क्या होगी, ये पहले और ये बाद में टू कोमा फाइव हो गया। और अब हमने ये भी पढ़ा हुआ है कि इस लाइन को एक्स एक्सिस बोलते हैं और इस वाली लाइन को क्या बोलते हैं, वाई एक्सिस बोलते हैं। ठीक है, और ये जो है इस लाइन पर सारे एक्स के कोऑर्डिनेट्स, इस लाइन पर सारे वाई के कोऑर्डिनेट्स। इस तरफ एक्स के पॉजिटिव कोऑर्डिनेट्स होते हैं, इस तरफ वाई के पॉजिटिव कोऑर्डिनेट्स होते हैं, इस तरफ एक्स के नेगेटिव कोऑर्डिनेट्स, इसलिए माइनस एक्स बोलते हैं, इस तरफ वाई के नेगेटिव कोऑर्डिनेट्स, इसलिए माइनस वाई बोलते हैं। ये हम सबको पता ही है। ठीक है, अब हमने ये एक पॉइंट लिया था जिसकी हमने लोकेशन पता की है। हमेशा लोकेशन लिखते वक्त पहले एक्स कोऑर्डिनेट लिखना है, वाई कोऑर्डिनेट बाद में लिखना है। ठीक है, अब एक्स कोऑर्डिनेट को क्या कहते हैं, उसको कहते हैं एब्सिसा। क्या कहते हैं, एब्सिसा। और वाई कोऑर्डिनेट को क्या कहते हैं, ऑर्डिनेट। क्या कहते हैं, ऑर्डिनेट। ठीक है, ये एक्स कोऑर्डिनेट टू है, वाई कोऑर्डिनेट कितना है मेरे पास, ये फाइव है। ठीक है, अब दूसरी बात क्या है कि जो ये टू लाइंस है, ये एक्स एक्सिस और वाई एक्सिस, जहां पे दोनों मिलते हैं, इस पे मिलते हैं, इस पॉइंट पे, उसको ओरिजिन बोलते हैं। क्या बोलते हैं, ओरिजिन। और उसके कोऑर्डिनेट्स क्या होते हैं, zero comma zero. X coordinate भी जीरो और वाई कोऑर्डिनेट भी जीरो हो गया। और इन दो लाइंस को क्या कहते हैं, कार्टेशियन एक्सिस या कोऑर्डिनेट एक्सिस भी कहते हैं। कोऑर्डिनेट एक्सिस या कार्टेशियन एक्सिस, इसीलिए इन्हें कोऑर्डिनेट्स बोलते हैं हर पॉइंट को। ठीक है, अब एक इंपॉर्टेंट बात कि एक्स एक्सिस पे किसी भी पॉइंट के कोऑर्डिनेट लेने हो तो क्या होंगे। देखिए यहाँ पे ये एक्स एक्सिस है तो इस पे हमेशा एक्स वाले पॉइंट्स होंगे, इसका मतलब इस पे वाई की वैल्यू क्या होगी, जीरो। तो इसका मतलब इसका कोऑर्डिनेट क्या होगा, एक्स कोमा जीरो। एक्स की कोई भी वैल्यू चेंज हो सकती है, वन टू थ्री फोर या माइनस वन माइनस टू कुछ भी हो सकता है, लेकिन वाई कोऑर्डिनेट हमेशा क्या होगा, जीरो। उसी तरह वाई एक्सिस पर सिर्फ वाई की वैल्यूज हैं, एक्स की तो है ही नहीं, तो इसका मतलब वाई वाई एक्सिस पर हमेशा एक्स की वैल्यू क्या होगी, जीरो, और वाई कोऑर्डिनेट वाई होगा, मतलब वाई की जो भी अकॉर्डिंग टू हम वैल्यू रख सकते हैं। ठीक है, अब हमने आगे चलना था, हमने इसके लिए अब हमारा मेन मकसद के ये तो हमने नाइन्थ क्लास में पढ़ा हुआ है, अब टेंथ क्लास में हमने नया क्या पढ़ना है। कहता है एक ये पॉइंट है, मान लीजिए ए, एक मैं यहाँ पे मान लीजिए एक बी पॉइंट ले लेती हूँ और ये रहा बी पॉइंट जिसकी मेरे पास मान लीजिए ये है प्लस फोर, ठीक है, और वाई है प्लस वन, ये है। अब कहता है ये दो पॉइंट्स हो गए ए और बी, तो दोनों के बीच में डिस्टेंस पता करना है कि ए से बी की दूरी कितनी है। हमने ये डिस्टेंस पता करना है, ए से बी की दूरी पता करनी है कितनी है मैंने, ठीक है। जैसे हम आम कहते हैं कि मोगा से लुधियाना कितनी दूर है, साठ किलोमीटर है। उसी तरह ए से बी कितनी दूर है, अब यहाँ पे कोई किलोमीटर्स तो दिए ही नहीं, यहाँ पे हमें ए के कोऑर्डिनेट्स दिए हैं और बी के कोऑर्डिनेट्स दिए हैं। तब कोऑर्डिनेट्स जब दिए हों तब डिस्टेंस कैसे पता करना है, उसके लिए एक है distance formula. डिस्टेंस को पता करने के लिए फॉर्मूला जो है उसको क्या कहते हैं, distance formula. क्या है distance formula? मान लीजिए सबसे पहले हम जनरल फॉर्मूले की बात करते हैं। मान लीजिए ए है मेरे पास x one y one, x का कोऑर्डिनेट एक्स वन, वाई का कोऑर्डिनेट वाई वन, बी है मेरे पास एक्स टू वाई टू, ठीक है। अब डिस्टेंस फॉर्मूले को दिखाएँगे कैसे, ए से बी का डिस्टेंस पता करना है तो ए और बी के आसपास ये लाइंस लगा देंगे। इसका मतलब कहते हैं ना कि mathematics is a language of symbols, तो इसीलिए ए बी के आसपास ये दो लाइंस इटसेल्फ बताती हैं कि इस पे हमने डिस्टेंस पता करना है, ए से लेकर बी का डिस्टेंस पता करेंगे, ठीक है। यहाँ पे हमें डिस्टेंस लिखने की जरूरत नहीं है। अब फॉर्मूला क्या है, एक्स टू में से एक्स वन माइनस कीजिए, x two minus x one, फिर उनकी ब्रैकेट का स्क्वायर प्लस फिर वाई टू में से वाई वन माइनस कीजिए, ब्रैकेट का स्क्वायर, फिर उसका अंडर रूट, ठीक है। अब आप कहोगे कि इसमें से भी कर सकते हैं, आप x one minus x two भी कर सकते हैं, y one minus y two भी कर सकते हैं। क्यों? क्योंकि देखिए चाहे आप टू की पावर टू कितना होता है, टू को दो बार मल्टीप्लाई किया तो आंसर फोर आ गया, उसी तरह अगर मैं माइनस टू की पावर टू लूँ तो minus two into minus two, two two का फोर, माइनस माइनस प्लस ही हो गया ना। इसका मतलब माइनस की पावर टू हमेशा प्लस होती है, तो इसीलिए अगर मैं यहाँ माइनस कॉमन निकाल दूंगी तो भी आंसर सेम ही आएगा, ठीक है। इसीलिए पर ये बात ध्यान रखनी है कि अगर आपने x one minus x two लिया तो वहां पे y one minus y two ही लेना है। ये नहीं कि एक का पहले में से दूसरा माइनस कर दिया, दूसरे का, अ, वाई वाले का दूसरे में से पहला माइनस कर दिया, ठीक है। एक सिस्टम ही रखना है, ठीक है। ये तो है फॉर्मूला। अब हमने इसका क्वेश्चन लिख लेते हैं, फिर क्वेश्चंस पता करते हैं, क्योंकि जो हमारा मेन मकसद है, ठीक है। पहला क्वेश्चन है find the distance between the following points, between the following points. तो पॉइंट्स कौन से हैं मेरे पास? पहला है मेरे पास क्वेश्चन 2 3 कोमा 4 कोमा 1, ये है। अब हमने इसका डिस्टेंस पता करना है, फॉर्मूला हमारे पास लिखा ही हुआ है, तो चलिए करते हैं। इसको हम पहले क्या लिख लेंगे, एक्स वन वाई वन और इसको एक्स टू वाई टू, यानी कि यहाँ पे हम वैल्यूज लिखने लगे हैं। एक्स वन टू है, वाई वन कितना है थ्री है, एक्स टू फोर है, वाई टू कितना है वन है। इस तरह अगर लिखेंगे एक तो प्रेजेंटेशन के हमारे मार्क्स अच्छे मिल जाएंगे और दूसरी बात हमें कंफ्यूजन नहीं रहेगी। और मैं हमेशा बच्चों को गाइड करती हूँ कि ऐसे लिखना ज़रूर चाहिए, फिर हमें बार बार कंफ्यूजन नहीं होगी और हमारा कोई मिस्टेक नहीं होगी। तो पहले फॉर्मूला क्या है, इसे हम ए पॉइंट और बी पॉइंट दे देते अपने आप से। तो ए बी का डिस्टेंस बराबर फॉर्मूला क्या है, x two minus x one bracket का square plus y two minus y one bracket का स्क्वायर उसका अंडर रूट, ठीक है, ये फॉर्मूला है। तो चलिए एक्स टू कितना है, फोर माइनस टू की ब्रैकेट का square plus one minus three की ब्रैकेट का स्क्वायर, ये आ गया अंडर रूट। अब दोनों के अलग अलग निशान है तो क्या करूंगी, माइनस माइनस फोर में से टू गए टू, उसकी ब्रैकेट क्या आएगी टू। तो ए बी का आ गया डिस्टेंस टू की पावर टू प्लस आगे अंडर रूट भी है। आगे देखें आगे क्या है, अब ये भी वन माइनस थ्री अलग अलग निशान है तो क्या करूंगी माइनस, तो माइनस करने पर कितना आएगा टू, निशान कौन सी रकम का बड़ी का, तो माइनस टू आ गया, तो इसका मतलब ये आ गया माइनस टू की पावर टू। अब टू की पावर टू मतलब टू को कितनी बार मल्टीप्लाई करना है हमने, टू बार, तो कितना आ गया फोर, ये आ गया। ये अभी हमने किया था माइनस टू की पावर टू, तो ये भी minus two into minus two आ गया, तो माइनस माइनस क्या होता है प्लस टू, टू का फोर, तो ये भी प्लस फोर ही आ गया। दोनों के सेम निशान है, ऐड करूंगी कितना आ गया अंडर रूट एट, तो ये आंसर आ गया। अब इसको कोई सेंटीमीटर वगैरह नहीं दिए तो सिंपल यूनिट्स भी लिख सकते हैं, ठीक है, है ना इजी। एक और क्वेश्चन कर लेते हैं फटाफट से। दूसरा क्वेश्चन है मेरे पास, कहता है ए पॉइंट दिए उन्होंने माइनस फाइव कोमा सेवन और बी पॉइंट दिए मेरे पास माइनस वन कोमा थ्री, ये है। अब सबसे पहले वही एक्स वन कितना है माइनस फाइव, एक्स टू कितना है मेरे पास माइनस वन, उसी तरह वाई वन कितना है सेवन, वाई टू कितना है थ्री, ठीक है। अब फॉर्मूला क्या है, ए बी का distance x two minus x one bracket का square plus y two minus y one bracket का स्क्वायर अंडर रूट, ठीक है। अब माइनस वन, पहले एक्स टू की वैल्यू फिल की माइनस वन, फिर फॉर्मूले वाला। मैं हमेशा कहती हूँ कि जब भी क्वेश्चन करना है फिंगर से साथ साथ चलते जाइए। पहले एक्स टू की वैल्यू भर दी, फिर आगे क्या है माइनस, फिर एक्स वन, एक्स वन कितना माइनस फाइव है तो दो निशान आ जाएंगे इसलिए ब्रैकेट लिख दी, ठीक है। ब्रैकेट बड़ी plus two plus y two कितना है थ्री माइनस वाई वन कितना है सेवन, ब्रैकेट की पावर टू और अंडर रूट, ये आ गया। अब सबसे पहले ये देखिए इसको माइनस वन वैसे ही ये रकम पाँच के आगे दो निशान आ गए तो उनको एक करेंगे, कैसे मल्टीप्लाई करके, माइनस माइनस प्लस, ये आ गया bracket two plus three minus seven, दोनों के अलग अलग निशान है, माइनस करूंगी फोर आएगा, निशान बड़ी रकम का माइनस, ये आ गया। अब इन दोनों के अलग अलग निशान है, माइनस किए फोर की power two plus minus four की पावर टू। अब सेम फोर की पावर टू मतलब फोर को कितनी बार मल्टीप्लाई करना है दो बार, तो कितना आ गया फोर फोर जा सिक्सटीन आ गया। यहाँ पे भी माइनस फोर की पावर टू है, minus four into minus four, minus minus को मल्टीप्लाई किया प्लस फोर फोर जा सिक्सटीन, तो ये भी सिक्सटीन आ गया। सिक्सटीन दोनों के सेम निशान है तो ऐड करूंगी कितना हो गया थर्टी टू, ये आ गया मेरे पास ए बी का डिस्टेंस कितना आ गया है thirty two under root units, ठीक है। अब इसका अंडर रूट हमारे पास निकलता नहीं है। अगर मैं एलसीएम लेके देखूं अंडर रूट कैसे निकालते हैं, हमने देखा था अंडर एलसीएम लेके टू के टेबल पे पीछे टू है तो टू के टेबल पे डिवाइड होता है सिक्सटीन। अब पीछे सिक्स है, लास्ट डिजिट यूनिट डिजिट सिक्स है तो ये टू के टेबल पे जाएगा तो टू एट जा, फिर टू फोर का टू टू जा टू वन जा ये। अब हमने क्या कहा था अंडर रूट निकालने वक्त पहले सारा फैक्टर्स निकाल लेने हैं फिर उनके पेयरिंग करनी है। ये पेयर किया, ये एक टू बच गया ना, हर पेयर में से एक एक नंबर बाहर निकाल लेना है। अब इन दोनों को मल्टीप्लाई किया टू टू ज़ा फोर। अब ये पूरी पेयरिंग तो हो नहीं रही, ये टू बच गया ना तो इसको ऐसे निकाल लेते हैं। जिसका पेयर नहीं बनता उसको अंडर रूट के अंदर रखना है और जिसका पेयर बन गया उस पेयर में से एक रकम बाहर निकाल के मल्टीप्लाई करके बाहर, तो ये आपका डिवाइड हो गया। चाहे आप अंडर रूट थर्टी टू लिखें आंसर, चाहे ये लिखें, सेम बात है, ठीक है। चाहे आप ये लिखिए और चाहे आप ये लिखिए, एक ही बात है, दोनों ही आंसर सही है, ठीक है। अगर हमारे पास प्रॉपर पेयरिंग हो जाती तो फिर प्रॉपर आंसर आ जाना था, ठीक है। तो ये है हमारे पास distance formula जिसके लिए हमने coordinate geometry पढ़नी शुरू की है। distance formula है क्या कि दो पॉइंट्स में डिस्टेंस पता करना है जब हमें उन दो पॉइंट्स के कोऑर्डिनेट्स दिए हों, ठीक है। अब अगले लेक्चर में हम इनसे रिलेटेड और भी क्वेश्चंस करेंगे। फिलहाल आपने 7.1 की एक्सरसाइज में से इससे रिलेटेड और भी क्वेश्चंस की प्रैक्टिस कीजिए। Thank you, have a nice day.